तो गाइस, आज हम बात करेंगे bhagam bhag movie से जुड़ी कुछ अनसुनी बातें, यानी कि unknown facts के बारे में बात करेंगे bhagam bhag के बारे में। नंबर 1, आपको बता दें कि bhagam bhag movie के लिए गोविंदा की जगह का जो रोल था वो सुनील शेट्टी को दिया जा रहा था। कि मेकर्स और प्रोड्यूसर की पहली पसंद गोविंदा नहीं थी, बल्कि सुनील शेट्टी इस मूवी के लिए थे पहली पसंद। आपको बता दें कि ये फर्स्ट टाइम तक गोविंदा और अक्षय कुमार फर्स्ट टाइम एक साथ स्क्रीन शेयर कर रहे थे। इससे पहले उन्होंने कोई मूवी एक साथ काम नहीं किया था। आपको बता दें कि अक्षय कुमार ने एक इंटरव्यू में कहा था कि गोविंदा ने उन्हें एक्टिंग में आने के लिए प्रेरित किया था। वो जयेश सेठ के साथ एक फ़ोटोग्राफी का काम करते थे, तो गोविंदा के पास मिले। गोविंदा के यहाँ वो कुछ फ़ोटो में ढूंढवाने में मदद कर रहे थे, तो गोविंदा ने उन्हें देखकर कहा कि अरे तू हीरो क्यों नहीं बनता। तो वो अक्षय कुमार कहता है यार क्या मजाक कर रहा है। उन्होंने कहा नहीं सही बोल रहा। तो फिर बाद में इन दोनों ने bhagam bhag movie में एक साथ काम भी किया, देख ऐसे किया। पॉइंट आपको बता दें कि सुनील शेट्टी साहब को इस मूवी का निर्माण और अभिनय करना था, मगर गोविंदा ने उनसे कहा लापरवाही में बोलते हो कि यार तुम्हारा करियर सही नहीं चला, तुम्हें कोई एक अच्छी मूवी की ज़रूरत है। तो बाद में सुनील शेट्टी ने मूवी करने से मना कर दिया और फिर bhagam bhag movie गोविंदा को मिली, नहीं तो ये सुनील शेट्टी ही इस मूवी को करते। नेक्स्ट पॉइंट, आपको बता दें कि गोविंदा के प्रशंसक उनकी मूवी का वेट कर रहे थे, तो राजनीति के विनाशकाल करियर के बाद उनकी ये मूवी थी जिससे प्रशंसकों को काफ़ी खुशी मिली और कमबैक किया उन्होंने। पॉइंट आपको बता दें कि गोविंदा के भूमिका के लिए सुनील शेट्टी पहली भूमिका ज़रूर थे, पर इसके अलावा सैफ अली खान और अजय देवगन को भी इस मूवी के लिए चुना गया था, मगर किसी कारणवश उन्होंने मना कर दिया। शाहिद कपूर को भी लिया जा रहा था, मगर शाहिद कपूर भी किसी कारणवश उन्होंने ये मूवी करने से मना कर। नेक्स्ट पॉइंट आपको बता दें कि priyadarshan के ऊपर इस मूवी के लिए कॉपीराइट एक्ट लगा था। जो मेन मूवी थी मन्नार मथाई स्पीकिंग करके एक साउथ की मूवी थी, जिसके डायरेक्टर हैं थे मणि सी कप्पन। मणि सी कप्पन ने इन पे मुकदमा कर दिया था अदालत में। फिर बाद में सुलझा के जो भी फैसला हुआ, सुनील शेट्टी साहब ने 70 लाख रुपए मणि सी कप्पन को दिए, फिर मामला सुलझा। नेक्स्ट पॉइंट आपको बता दें कि सुष्मिता सेन को भी इस मूवी के लिए मुख्य फीमेल लीड के लिए चुना गया था, मगर सुष्मिता सेन उस समय काफ़ी बिजी चल रही थी, इस कारण उन्होंने ये मूवी करने से मना कर दिया गया था। तो आपको जानकर हैरानी होगी, जब मूवी लॉन्च के करने जा रहे थे पहले इसका टाइटल था हंसना मना है, और फिर बाद में रखा गया भागम भाग। नेक्स्ट पॉइंट आपको बता दें कि मूवी बार बार टेलीविज़न पे टेलीकास्ट होने लगी, तो इसको एक कल्ट का दर्जा दे दिया गया था। नेक्स्ट पॉइंट आपको बता दें कि अक्षय कुमार और गोविंदा टॉप बिल्ड स्टार है, मगर इस मूवी में मेन मूवी का में 4 एक्टर थे, अक्षय कुमार, गोविंदा और लारा दत्ता और paresh rawal भी थे। पॉइंट आपको बता दें कि मूवी में एक कॉमेडी सीन में गोविंदा डायलॉग मारते गोरे गोरे मुखड़े पे काला काला चश्मा, इसका अर्थ है कि सुंदर व्यक्ति। ये डायलॉग सुहाग मूवी से लिया गया था, जिसमें उसके गाने से लिया गया था, जिसमें अक्षय कुमार खुद मेन भूमिका में थे। और भाई ये सॉन्ग काफ़ी पॉपुलर हुआ था उस टाइम का। नेक्स्ट पॉइंट आपको बता दें कि मूवी में अक्षय कुमार अपने वेट से खुश नहीं थे, उन्हें लग रहा था वो काफ़ी मोटे लग रहे हैं, तो बाद में उन्होंने अपना वजन घटा लिया, उन्हें अनकंफर्टेबल लग रहा था। नेक्स्ट पॉइंट आपको जानकर हैरानी होगी कि फर्स्ट टाइम था कि अरबाज खान गोविंदा और अक्षय कुमार के साथ काम कर रहे थे। इससे पहले उन्होंने इन दोनों के साथ कोई मूवी नहीं की थी, ये फर्स्ट टाइम था। पॉइंट आपको बता दें कि अरबाज खान ने इस मूवी में संजय कपूर को रिप्लेस किया था। नेक्स्ट पॉइंट आपको बता दें कि 2006 में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली मूवी में से एक थी ये मूवी। नेक्स्ट पॉइंट आपको बता दें कि priyadarshan और गोविंदा की ये फर्स्ट मूवी थी, पहली बार एक साथ काम कर रहे थे मूवी में। नेक्स्ट पॉइंट आपको बता दें कि तनुश्री दत्ता ने इस मूवी में एक सॉन्ग में स्पेशल अपीयरेंस दिया था। आप लोगों ने एक सॉन्ग देखा होगा जिसमें वो डांस करते नजर आई थी। तो आप लोगों को जानकर काफ़ी हैरानी होगी कि पहले मुख्य भूमिका के लिए कैटरीना कैफ और ईशा सरवानी को भी लिया जा रहा था, वहाँ किन्हीं कारण इन्होंने मना कर दिया। फिर सुष्मिता सेन को लिया गया, उन्होंने भी मूवी मना कर दिया। फिर समीरा रेड्डी ने ईशा सरवानी की जगह ली लारा दत्ता को अक्षय कुमार के साथ तब रोल मिला जब समीरा रेड्डी की जगह तनुश्री दत्ता ने ली। तो बताओ इतना घोल जोल मोल हुआ था इस मूवी में। दोस्तों आपको जानकर बहुत हैरानी होगी जो सॉन्ग था सिग्नल टू प्यार का सिग्नल, इसको super hit song super blue signal to Lara से लिया गया था। नेक्स्ट पॉइंट आपको बता दें कि गोविंदा की राजनीति के बाद 3 साल बाद मूवी में वापसी हो रही थी। इससे पहले उनकी 2 मूवी जो रिलीज हुई थी, खुल्लम खुल्ला प्यार करेंगे और सैंडविन मूवी रिलीज हुई थी जो कंप्लीट हो चुकी थी। तो ये थे आज bhagam bhag movie से जुड़ी कुछ अनसुनी बातें। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।